Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक को फुल डिटेल में कवर करेंगे वो रहेगा हमारा dynasties that ruled in India. तो इंडिया में जितनी भी डायनेस्टीज ने रूल किया है, शासन किया है, आज हम उनको फुल डिटेल में कवर करेंगे, जिसमें जो डायनेस्टीज रहेंगी उनका टाइम पीरियड क्या था, उनकी कैपिटल क्या थी, उनकी Founders हो गए, Last Rulers हो गए, करेंसी क्या थी, इन चीज़ों को कवर किया जाएगा आज की इस वीडियो में। तो ये जो टॉपिक रहेगा डायनेस्टीज का, इसको पूरी तरीके से आज हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे। टोटल जितनी भी डायनेस्टीज हैं, करीब करीब 40 डायनेस्टीज रहेंगी जिनको आज हम इस वीडियो में कवर कर रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन से। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, what was the capital during the reign of Mauryan empire? तो मौर्यन साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो गिवन ऑप्शंस में से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र। अब यहाँ पे मौर्यन एम्पायर जो था उसकी बात की गई है, तो मौर्यन एम्पायर का टाइम पीरियड कब से कब तक रहा है? तो 322 बीसी से लेके 185 बीसी तक टाइम पीरियड रहा था मौर्यन एम्पायर का। मौर्यन एम्पायर के टाइम पे कैपिटल थी पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र को प्रेजेंट टाइम में अब पटना जो कि कैपिटल है बिहार की, उसको पहले एंशिएंट टाइम में पाटलिपुत्र के नाम से जाना जाता था। पाटलिपुत्र यहाँ पे कैपिटल हो गई मौर्यन एम्पायर की। अब मौर्यन एम्पायर जो रहेगा उसको फाउंड किसके द्वारा किया गया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने फाउंड किया था। जो नंदा Dynasty थी उसको एंड कर दिया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मौर्यन एम्पायर को फाउंड किया गया था। और इसमें इनकी जो मदद करी गई थी वो करी थी कौटिल्य ने। चाणक्य जिनका नाम रहेगा, कौटिल्य, विष्णुगुप्त, चाणक्य, तीनों नाम से जाना जाता है चाणक्य को। तो उनके द्वारा मदद मिली थी चंद्रगुप्त मौर्य को। अगर आपसे पूछा जाए कि मौर्यन एम्पायर जो था उसके Last Ruler कौन थे, तो वो थे आपके बृहद्रथ। बृहद्रथ क्या थे? Last ruler, ruler Mauryan empire के। करेंसी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहती, करेंसी आपसे बहुत कम पूछी जाती है। तो पानास जो थी वो करेंसी थी मौर्यन एम्पायर के टाइम पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं हमारे। अगला क्वेश्चन है हमारा, what was the capital during the reign of Gupta empire? तो गुप्ता साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? पीछे हमने मौर्यन एम्पायर कवर किया, अब जो गुप्ता एम्पायर था उसके टाइम पे थी आपकी राजधानी पाटलिपुत्र। तो मौर्यन एम्पायर की भी पाटलिपुत्र थी और गुप्ता एम्पायर की भी आपकी पाटलिपुत्र रहेगी। अगर टाइम पीरियड की बात करी जाए तो मिड टू लेट जो थर्ड सेंचुरी थी उससे आपका टाइम पीरियड स्टार्ट हुआ था गुप्ता एम्पायर का, जो कि 543 एडी तक आपका रहेगा। पाटलिपुत्र अभी हमने पीछे ही कवर करा था कि प्रेजेंट टाइम में पटना बिहार रहेगा। अब आपसे ये एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि Founder कौन है गुप्ता एम्पायर के, तो वो आपके श्री गुप्त हो जाएंगे। एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। Last Ruler कौन है गुप्ता एम्पायर के, तो वो आपके सिकंदर गुप्त रहेंगे। इस जो सिकंदर गुप्त हैं ये आपके Last Ruler थे गुप्ता एम्पायर के। करेंसी हो जाएगी दिनार्स।
अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि सिर्फ 79 रुपीस में एक ई बुक रहेगी जिसमें आपको STATIC GK के क्वेश्चंस मिलेंगे और आपको मिलेंगे STATIC GK के साथ साथ जो करंट अफेयर है 2022 उसके टॉपिक्स मिलेंगे। टोटल 19 टॉपिक्स आपको इस ई बुक में मिलेंगे, सिर्फ 79 रुपीस में प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। ये वही टॉपिक्स हैं जिनसे एग्जाम्स में आपके बार बार क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर आपको डाउनलोडिंग में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी पे आप डायरेक्टली हमको मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है what was the capital during the reign of Chola empire. तो चोल साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा तंजावुर। तंजावुर कैपिटल थी आपकी किसकी? चोला एम्पायर की। अगर टाइम पीरियड की बात करी जाए तो 300 बीसी से लेके 1279 सी तक आपका टाइम पीरियड रहेगा चोला एम्पायर का। इनके टाइम पे कैपिटल थी तंजावुर। तंजावुर कहां पे है आपका? तमिलनाडु में। अगर फाउंडर की बात करी जाए कि चोला जो साम्राज्य है, एम्पायर है, इसको फाउंड किसने किया था, ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए रिपीटेड क्वेश्चन है। तो विजयला के द्वारा फाउंड किया गया था चोला एम्पायर को। Last Ruler भी काफी बार पूछे जा चुके हैं आपके चोला एम्पायर के, तो Last Ruler थे आपके Rajendra Chola third. What was the capital during the reign of Vijayanagar empire? तो विजयनगर साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो वो थी आपकी हम्पी। अगर टाइम पीरियड की बात करी जाए तो 1336 से लेके 1646 का तक का टाइम पीरियड रहेगा आपका विजयनगर एम्पायर का। जो हमारा साउथ इंडिया है उसका ये एक एम्पायर रहेगा जिसकी कैपिटल में या तो आपको विजयनगर मिलेगा या फिर आपको हम्पी मिलेगा। विजयनगर को ही अब हम्पी के नाम से, जो कि एक कर्नाटका में जगह है, उसके नाम से जाना जाता है। Founders काफी बार पूछे जाते हैं आपसे, तो Founders कौन है विजयनगर एम्पायर के? तो हरिहर और उनके भाई रहेंगे बुक्का। तो हरिहर और बुक्का के द्वारा 1336 में आपका फाउंड किया गया था विजयनगर एम्पायर को, जिसके Last Ruler थे आपके राम्या। अगर करेंसी की बात करी जाए तो वारहास करेंसी थी आपकी विजयनगर एम्पायर की। What was the capital during the reign of Mughal empire? तो मुगल साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर दिल्ली आगरा हो जाएगा। अब यहाँ पे जो ये क्वेश्चन है, जो मुगल एम्पायर है, इससे तो बहुत ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम्स में, जिसमें कि Founders हो गए आपके, Last Ruler हो गया, फिर टाइम पीरियड हो गया, फिर जो बैटल्स होती हैं वो सब आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में, बार-बार रिपीट होते हैं। तो टाइम पीरियड जो था मुगल एम्पायर का वो 1526 से लेके 1857 रहेगा। मुगल एम्पायर की दो कैपिटल थी, एक थी दिल्ली और एक थी आपकी आगरा।
फाउंड किसके द्वारा किया गया मुगल एम्पायर को? तो बाबर के द्वारा। कब किया था? 1526 में। अब 1526 जैसे ही आपने सुना होगा, आपको एक बैटल याद आ गई होगी, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत। तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत आपकी 1526 में लड़ी गई थी, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। बाबर ने मुगल एम्पायर को स्टैब्लिश किया था फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के थ्रू, जिसमें इन्होंने किसको हराया था? तो लोदी एम्पायर के जो Last Ruler थे आपके इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी को मार दिया था, बाबर के द्वारा मार दिया गया था और मुगल एम्पायर को स्टैब्लिश कर दिया था। तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर Last Ruler कौन थे मुगल एम्पायर के? तो वो रहेंगे आपके बहादुर शाह सेकंड। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम्स के लिए। What was the capital during the reign of Maratha empire? अब मराठा एम्पायर की यहाँ पे बात हो रही है कि मराठा साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर पुणे और सतारा, दो राजधानी थी इनकी भी। टाइम पीरियड जो रहेगा वो रहेगा 1674 से लेके 1818 तक का मराठा एम्पायर का, जिनकी कैपिटल क्या थी? तो पुणे और सतारा, दो जगह रहेंगी, पुणे अलग है और सतारा अलग है, दो कैपिटल्स थी मराठा एम्पायर की। किसके द्वारा फाउंड किया गया था? तो शिवाजी महाराज रहेंगे। शिवाजी महाराज जो थे उनके द्वारा मराठा एम्पायर को फाउंड किया गया और इनके Last Ruler थे शाहजी। शाहजी भी आपने नाम जरूर सुना होगा, Last Ruler रहते हैं मराठा एम्पायर के। और शिवराय जो थी इनकी करेंसी थी। What was the capital during the reign of Chalukya dynasty? तो चालुक्य वंश के शासन का शासन जो काल है उसके दौरान राजधानी क्या थी? तो उसमें हमारा करेक्ट आंसर बादामी रहेगा। अगर टाइम पीरियड की बात करी जाए तो 543 से लेके 757 सीई तक आपके चालुक्य Dynasty का टाइम पीरियड रहेगा। फिर ये दोबारा अगेन फ्रॉम अबाउट 975 से लेके 1189 तक, मतलब इन्होंने दो टाइम के लिए, दो टाइम पीरियड में इन्होंने शासन किया है चालुक्य Dynasty के द्वारा 543 से लेके 757 तक। उसके बाद इनका जो टाइम पीरियड है 757 से 975 तक, उस टाइम पे रूल नहीं किया गया चालुक्य Dynasty के द्वारा। फिर इन्होंने री एस्टेब्लिश किया था चालुक्य Dynasty को 975 में। तो ये आपको ध्यान रखना है। कैपिटल क्या है? बादामी कैपिटल है, जो कि प्रेजेंट टाइम में है कर्नाटका। Founder किसके द्वारा फाउंड किया गया चालुक्य Dynasty को? तो पुलकेशी फर्स्ट ने फाउंड किया था चालुक्य Dynasty को, जिसके Last Ruler थे कीर्ति वर्मन सेकंड। अगर करेंसी की बात करी जाए, वैसे करेंसी आपसे एग्जाम्स में नहीं पूछी जाती तो करेंसी की हम यहाँ पे ज्यादा बात नहीं करेंगे। ये आपको चार चीजें हैं जो कि मेन आपको याद रखनी है सभी Dynasty से। What was the capital during the reign of Hoysala empire? तो होयसला साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा हलीबिदु। हलीबिदु क्या थी? आपकी राजधानी थी, कैपिटल थी होयसले एम्पायर की। अगर टाइम पीरियड की बात करी जाए तो 1006 से लेके 1346 सीई तक होयसले एम्पायर जो है उन्होंने रूल किया है, जिनकी कैपिटल थी आपकी हालेबेदु, जो कि प्रेजेंट टाइम में आपका कर्नाटका।
अगर Founder की बात करी जाए तो दो अलग-अलग नाम आपको एग्जाम्स में मिल जाते हैं, जिसमें आपका निरुपम, निरि, निरिपका और सेकंड रहेंगे और साल रहेंगे। तो इनमें से जो भी ऑप्शन आपको एग्जाम में मिलेगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनके Last Ruler कौन थे? तो वीर बाला थर्ड रहेंगे, जो कि Last Ruler थे होयसला एम्पायर के। अगर आपको किसी और टॉपिक के ऊपर कोई आपका टॉपिक हो जिसके आप सेपरेट वीडियो ढूंढ रहे हो, अगर आपको चाहिए किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो, तो आप एक बार हमको कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, आपको जल्द से जल्द उस टॉपिक के ऊपर सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करने की कोशिश की जाएगी। अगला क्वेश्चन है हमारा, What was the capital during the reign of Pallava dynasty? Pallava वंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा कांचीपुरम हो जाएगा। जो पल्लवा Dynasty थी उनका टाइम पीरियड है 275 सीई से लेके 897 सीई तक। कैपिटल रहेगी आपकी कांचीपुरम, जो कि है प्रेजेंट टाइम में तमिलनाडु में। पल्लवा Dynasty को फाउंड किया गया सिम्हा विष्णु के द्वारा। Last Ruler थे इनके अपराजित वर्मन और पल्लवा कॉइन इनकी करेंसी हो जाएगी। What was the capital during the reign of Kakatiya dynasty? तो ककातिया राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी वरंगल। जो टाइम पीरियड रहेगा वो है 1163 से लेके 1323 तक। कैपिटल इनकी कौन सी रहेगी? तो वरंगल रहेगी, जो कि प्रेजेंट टाइम में आपकी तेलंगाना में है। फाउंड किया गया था रुद्रदेव फर्स्ट के द्वारा। इनके जो Founder हैं एग्जाम में देखे जाते हैं, रुद्रदेव फर्स्ट ने फाउंड किया ककातिया Dynasty को और Last Ruler थे प्रताप, प्रताप रूढ़ा, प्रताप रुद्रा। प्रताप रुद्रा क्या रहेंगे? Last Ruler हो जाएंगे ककातिया Dynasty के। What was the capital during the reign of Rashtrakuta dynasty? तो राष्ट्रकूटा राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी आपकी मान्यखेत। मान्यखेत क्या थी? कैपिटल हो जाएगी। टाइम पीरियड की अगर बात करी जाए 753 से लेके 982 सी तक इनका टाइम पीरियड रहेगा। कैपिटल थी इनका मान्यखेत, जो कि है प्रेजेंट टाइम में कर्नाटका में। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Founder एग्जाम में बहुत बार इनके पूछे जा चुके हैं आपके। तो दंती वर्मन या फिर दंती दुर्ग, आपको ज्यादातर ऑप्शन में दंती दुर्ग मिलता है, तो इनके द्वारा फाउंड किया गया राष्ट्रकूटा Dynasty को, जिसके Last Ruler आपकी इंदिरा फोर हो जाएगा। तो ये चीजें हैं जो कि आपको याद रखनी है एग्जाम के लिए। What was the capital during the reign of Pala Empire? तो पाल साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी गौर रहेगी। इनकी काफी सारी मल्टीपल कैपिटल्स थी इनकी, जिसमें से एक गौर आपकी हो जाएगी। तो इसमें कैपिटल्स को आपको एक बार देखना पड़ेगा। तो टाइम पीरियड था इनका 750 से लेके 1161 सीई तक। कैपिटल इनकी गौर हो जाएगी। जो इनकी गौर कैपिटल थी वो प्रेजेंट टाइम में वेस्ट बंगाल में है। गोपाल के द्वारा पाल Dynasty को, पाल एम्पायर को फाउंड किया गया था और गोविंद पाल रहेंगे जो कि लास्ट, Last Ruler है आपके पाल एम्पायर के।
What was the capital during the reign of Satavahana dynasty? तो सतवाहन राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रतिष्ठान। प्रतिष्ठान क्या रहेगी? कैपिटल थी सतवाहन Dynasty की, सतवाहन एम्पायर की। टाइम पीरियड था इनका 235 सीई से लेकर 200 सीई तक का, और प्रतिष्ठान जो थी इनकी कैपिटल रहेगी जो कि प्रेजेंट टाइम में है आपकी पैथन महाराष्ट्र। पैथन जो जगह है वो आपकी कैपिटल थी प्रेजेंट टाइम में। अगर Founder की बात करी जाए तो सिमुका सतवाहन के द्वारा फाउंड किया गया सतवाहन एम्पायर को, और पुलुमावी फोर के द्वारा Last Ruler है जिनके द्वारा सतवाहन एम्पायर को एंड किया गया था। What was the capital during the reign of Chera dynasty? तो चेरा राजवंश के शासन का शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी वंची। इनका टाइम पीरियड जो था वो था नाइन्थ सेंचुरी से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी तक। वंची इनकी कैपिटल थी जो कि प्रेजेंट टाइम में केरला में रहेगी। Founder कौन रहेंगे? तो उदयन चेरालथन रहेंगे जो कि Founder थे जिनके द्वारा चेरा जो Dynasty है उसको फाउंड किया गया। और रामा कुलाशेखरन रहेंगे जो कि क्या रहेंगे? Last Ruler है आपके चेरा Dynasty के। What was the capital during the reign of Indus Valley civilization? तो सबसे पहली जो सिविलाइजेशन है वो रहेगी आपकी सिंधु घाटी सभ्यता के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो ये तो बेसिक क्वेश्चन है, आपको पता होगा, हड़प्पा और मोहनजोदारो। जो इनका टाइम पीरियड रहेगा वो रहेगा 1300 से लेके थर्टीन थर्टी थ्री हंड्रेड से लेके 1300 बीसी तक। ये कोई फिक्स टाइम पीरियड नहीं रहेगा, आपको अलग अलग जगह अलग अलग टाइम पीरियड मिलता है इंडस वैली सिविलाइजेशन का। इनकी जो कैपिटल थी वो थी हड़प्पा मोहनजोदारो, प्रेजेंट टाइम में जिनको सिंध आपके नाम से सिंध प्रांत जो है वो आपकी कैपिटल थी। जो Founder की अगर बात करी जाए तो दयाराम साहनी ने फाउंड किया था हड़प्पा सिविलाइजेशन को, और रखल दास बनर्जी के द्वारा मोहनजोदारो जो सिविलाइजेशन है उसको फाउंड किया गया। मतलब इनके जो साक्ष्य हैं वो इकट्ठे करे गए इन दोनों के द्वारा। अगर Last Ruler की बात करी जाए तो there was no single ruler but several cities like Mohenjodaro has a separate ruler, Harappa another and so forth. तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि एक सिंगल रूल नहीं था आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन में, इसमें अलग अलग सिटीज थी जैसे मोहनजोदारो, हड़प्पा, धोलावीरा, लोथल, जिनके अलग अलग आपके रूलर्स थे। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। What was the capital during the reign of Pandyan dynasty? तो पांड्यन राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी थी मदुराई। मदुराई इनकी कैपिटल थी। टाइम पीरियड था इनका ट्वेल्थ सेंचुरी से फोर्टीन सेंचुरी तक। मदुराई आपकी जगह है तमिलनाडु में, और आपके मार्यवर्मन सुंदर फर्स्ट के द्वारा स्थापना करी गई पांड्यन Dynasty के, स्टैब्लिश किया इन्होंने। और किंग कोलाकोंडन रहेंगे जो कि Last Ruler थे पांड्यन Dynasty के।
What was the capital during the reign of Bahmani Sultan Sultanate? तो बहमनी सल्तनत के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी कैपिटल थी गुलबर्गा, जिनका टाइम पीरियड रहेगा 1347 से 1527 तक। गुलबर्ग इनकी कैपिटल थी जो कि प्रेजेंट टाइम में कर्नाटका में है। Founder कौन था? तो अला अल दीन बहमन शाह Founder थे बहमनी Dynasty के, और Last Ruler रहेंगे Sultan Kalimulla Shah. What was the capital during the reign of Delhi Sultanate? तो दिल्ली सल्तनत के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर आपका दिल्ली हो जाएगा। तो दिल्ली सल्तनत है तो कैपिटल तो आपकी दिल्ली इसकी हो जाएगी। अब Founder कौन, इसमें बात करी जाए कि टाइम पीरियड जो था वो था 1206 से लेके 1526 तक, जिसमें कैपिटल थी आपकी दिल्ली। Founder कौन रहेगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। तो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा फाउंड किया गया था दिल्ली सल्तनत को, जिसमें अलग-अलग आपकी डायनेस्टीज आती हैं। दिल्ली सल्तनत में आपकी अलग-अलग डायनेस्टीज हैं, जिसमें कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ममलुक Dynasty या इल्बरी Dynasty आपको मिल सकता है या स्लेव Dynasty मिल सकता है। तो ये एक ही, तीनों एक ही Dynasty रहेंगी जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा फाउंड करी गई थी और दिल्ली सल्तनत की इस्टेब्लिशमेंट की गई थी। और इनके जो Last Ruler थे, दिल्ली सल्तनत के Last Ruler थे इब्राहिम लोधी, जो कि कौन सी Dynasty के भी Last Ruler हो जाएंगे आपके लोधी Dynasty के। तो लोधी Dynasty लास्ट Dynasty थी और स्लेव Dynasty फर्स्ट Dynasty थी दिल्ली सल्तनत की। इब्राहिम लोधी को हरा दिया था बाबर ने 1526 में, और क्या जो दिल्ली सल्तनत है उसको एंड कर दिया था। तो ये आपकी दिल्ली सल्तनत हो जाएगी। What was the capital during the reign of Rajput dynasty? तो राजपूत Dynasty, तोमर Dynasty ये भी आपसे एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो राजपूत राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी भी आपकी दिल्ली थी, जिनका टाइम पीरियड 647 एडी से 1200 एडी तक रहेगा। दिल्ली इनकी कैपिटल थी। सिमराज इनके Founder रहेंगे। Last Ruler थे पृथ्वीराज चौहान। एग्जाम में Last Ruler आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं, पृथ्वीराज चौहान रहेंगे। और जो बैटल ऑफ तराइन हुई थी उसमें मोहम्मद गौरी जो है उन्होंने पृथ्वीराज चौहान को धोखे से मार दिया था। तो ये आपके पृथ्वीराज चौहान रहेंगे जो कि आपको ध्यान रखने हैं। What was the capital during the reign of Chauhan dynasty? तो चौहान राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी थी कैपिटल अजमेर। टाइम पीरियड था इनका सिक्स्थ सेंचुरी से ट्वेल्थ सेंचुरी तक। अजमेर आपकी प्रेजेंट टाइम में कहाँ पे है? राजस्थान में। वसुदेव चौहान Founder रहेंगे। पृथ्वीराज चौहान थर्ड चौहान Dynasty के Last Ruler थे। What was the capital during the reign of Khilji dynasty? तो खिलजी राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर दिल्ली हो जाएगा। खिलजी Dynasty की भी कैपिटल क्या थी? दिल्ली।
जिनका टाइम पीरियड है 1290 से लेके 1320 तक। कैपिटल थी दिल्ली और Founder कौन थे? तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी क्या थे? Founder थे आपके खिलजी Dynasty के। अलाउद्दीन खिलजी कौन थे? जिन्होंने मार दिया था जलालुद्दीन खिलजी को और शासन अपने कब्जे में ले लिया था। Last Ruler कौन थे? तो कुतुब अल-दीन मुबारक शाह। क्या थे? Last Ruler खिलजी Dynasty के। What was the capital during the reign of Tughlaq dynasty? तो तुगलक वंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी कैपिटल थी दिल्ली। अब जो टाइम पीरियड था तुगलक Dynasty का वो 1320 से लेके 1414 तक का रहेगा। दिल्ली इनकी कैपिटल थी। Founder आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, काफी बार रिपीट हुए हैं। तो गियासुद्दीन तुगलक, जिनको गाजी मलिक के नाम से भी जाना जाता है। Last Ruler थे इनके नासिरुद्दीन महमूद शाह तुगलक। तो ये Last Ruler थे आपके तुगलक Dynasty के। What was the capital during the lean reign of Lodi dynasty? तो लोधी वंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर दिल्ली ही आपका हो जाएगा, क्योंकि ये सब क्या है हमारी जो दिल्ली सल्तनत है उसकी ही डायनेस्टीज हैं। तो टाइम पीरियड क्या था? तो 1451 से लेके 1526 एडी तक रहेगा। दिल्ली कैपिटल थी, किसके द्वारा फाउंड किया गया, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो बहलोल लोधी ने फाउंड किया था लोधी Dynasty को। Last Ruler कौन थे? तो इब्राहिम लोधी, जो कि हम ऑलरेडी काफी बार कवर कर चुके हैं, जिन्होंने, जिनको बाबर ने 1526 में मुगल एम्पायर की नींव रखते वक्त मार दिया था। What was the capital during the reign of Kushan empire? तो कुषाण साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी कैपिटल थी आपकी पुरुषपुर। टाइम पीरियड क्या था इनका? तो इनका सेकंड सेंचुरी से लेके थर्ड सेंचुरी तक का टाइम पीरियड रहेगा। पुरुषपुर इनकी कैपिटल थी, जो कि अब प्रेजेंट टाइम में पेशावर पाकिस्तान में है। और कुजुला कैफिन कैडपिंस जो है इनके Founder रहेंगे। और वासुदेव सेकंड Last Ruler थे कुषाण एम्पायर के। What was the capital during the reign of Saka Satrap dynasty? तो साका क्षत्रप जो राजवंश है उसके शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर उज्जैन हो जाएगा। टाइम पीरियड क्या था? तो 35 से लेके 415 सी तक टाइम पीरियड रहेगा साका सत्रप्स Dynasty का, जिनकी कैपिटल उज्जैन रहेगी। उज्जैन आपकी प्रेजेंट टाइम में मध्य प्रदेश में एक जगह रहेगी। उज्जैन कौन सी रिवर के अराउंड सिचुएटेड है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। तो शिप्रा रिवर उसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये जो Dynasty है इसको फाउंड किया था आपका मोयुस मिलेगा या तो आपको या मोगा मिलेगा। और Last Ruler है आपके Rudra Simha third. What was the capital during the reign of Gupta Vakataka dynasty? तो गुप्त, यहाँ पे गुप्ता Dynasty की बात नहीं की जा रही है, ये अलग Dynasty रहेगी आपकी, जो कि है गुप्त वकाटक राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी थी कैपिटल आपकी प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान रहेगी। टाइम पीरियड इनका 250 से लेके 500 एडी तक रहेगा। कैपिटल है प्रतिष्ठान, जो कि प्रेजेंट टाइम में पैथन महाराष्ट्र रहेगी।
और विद्या शक्ति इनकी Founder रहेंगी और पृथ्वी विशेन सेकंड जो थे वो Last Ruler थे गुप्ता वकाटक Dynasty के। What was the capital during the reign of Magadha empire? तो मगध जो साम्राज्य है उसके शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी पाटलिपुत्र। टाइम पीरियड कितना था? तो 384 सीई से लेके आपका 320 बीसी तक रहेगा। कैपिटल रहेगी आपकी पाटलिपुत्र जो कि है पटना बिहार। हमने पीछे अभी स्टार्टिंग में ही कवर किया था। Founder एग्जाम में पूछे जाते हैं आपसे काफी बार। तो बिंबिसार के द्वारा फाउंड किया गया आपकी मगध एम्पायर को और धनानंद जो थे Last Ruler थे मगध एम्पायर के। What was the capital during the reign of Nanda empire? तो नंदा जो साम्राज्य है शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी भी आपकी पाटलिपुत्र ही थी। टाइम पीरियड इनका था 344 से 322 तक। पाटलिपुत्र जो कि प्रेजेंट टाइम में है पटना। Founder पूछे जाते हैं तो महापद्मानंद जो थे वो Founder थे आपके नंदा एम्पायर के और धनानंद जो थे ये Last Ruler आपके हो जाएंगे। What was the capital during the reign of Kanva dynasty? तो कन्वा राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी आपकी मगध। जो टाइम पीरियड था इनका वो था 73 से लेके 28 तक। मगध इनकी कैपिटल थी जो कि है प्रेजेंट टाइम में बिहार में। वासुदेव कन्वा इनके Founder हो जाएंगे और सुशर्मा क्या थे? Last Ruler थे कन्वा Dynasty के। What was the capital during the reign of Shunga dynasty? तो शुंग राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी थी आपकी पाटलिपुत्र। इनका टाइम पीरियड था 185 बीसी से लेके 73 बीसी तक। पाटलिपुत्र प्रेजेंट टाइम में पटना बिहार है। पुष्यमित्र Founder थे शुंग Dynasty के और देवभूति क्या रहेंगे आपके Last Ruler हो जाएंगे। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पिछले साल काफी पूछे गए थे। Last Ruler आपके दो तीन को एग्जाम्स में पिछले साल 2022 में पूछे गए थे। What was the capital during the reign of Kadambas dynasty? तो कादम्ब वंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारी कैपिटल आपकी बानावसी हो जाएगी। तो कादम्ब जो वंश है उसका टाइम पीरियड था 345 से लेके 540 सीई तक। बानवासी जो थी ये प्रेजेंट टाइम में है कर्नाटका। और अगर Founder की बात करी जाए तो मयूरा शर्मा या फिर मयूरा वर्मन आपको मिल जाएंगे, दोनों एक ही रहेंगे। और रवि वर्मन क्या थे? Last Ruler थे कादम्बस Dynasty के। What was the capital during the reign of Wodeyar dynasty? तो वोडेयार राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर मैसूर हो जाएगा। 1399 से लेके 1947 तक, मतलब जब हमारा इंडिपेंडेंस हुआ है 1947 में, जब तक जो आपकी वोडेयार Dynasty है इन्होंने रूल किया है मैसूर पे। मतलब यहाँ पे क्या था, ब्रिटिश एम्पायर आपका नहीं रहेगा। कैपिटल थी मैसूर थी इनकी, जो कि प्रेजेंट टाइम में कर्नाटका में रहेगी। यदुरिया वोडेयार जो रहेंगे Last Ruler थे, और महाराज जय चमराजा वादियार जो थे ये Last Ruler थे आपके वोडेयार Dynasty के। और जो हमारी करेंसी है रुपी, वही इनकी करेंसी थी।
What was the capital during the reign of Nayak Nayak राजवंश? नयाक जो राजवंश है उसके शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी थी आपकी मदुरई। मदुरई आपको पता है तमिलनाडु में है। तो 1529 से लेके 1736 तक इन्होंने शासन किया, इनका टाइम पीरियड रहेगा। मदुरई है आपकी तमिलनाडु में। सेवप्पा नायक जो थे ये फाउंडर रहेंगे और क्वीन रहेंगी आपकी मीनाक्षी, जो कि Last Ruler है आपकी नायका Dynasty की, नायक Dynasty की। What was the capital during the reign of Adil Shahi dynasty? तो आदिल शाही राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी आपकी बीजापुर। टाइम पीरियड जो था आदिल शाही Dynasty का वो था 1419 से 90 से 1686 एडी तक। कैपिटल थी इनकी बीजापुर, जो कि प्रेजेंट टाइम में कर्नाटका में है। यूसुफ आदिल शाह फाउंडर रहेंगे और सिकंदर आदिल शाह Last Ruler थे। What was the capital during the reign of British Raj? तो ब्रिटिश जो राज था उसके शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी दो कैपिटल आपकी रहेंगी, कैलकाटा और न्यू दिल्ली। अगर ब्रिटिश एम्पायर की बात करी जाए तो इनका टाइम पीरियड था 1858 से लेके 1911 तक। फिर आपका 1911 से 1947 तक भी आपका ये अलग रहेगा। तो इनका 1947 तक टोटल जो टाइम पीरियड रहेगा वो आपका रहेगा 1947 तक। यहाँ पे 1947 होगा टाइम पीरियड में, यहाँ पे गलत हो गया है ये, तो ये आप ध्यान रखें। तो इनकी कैपिटल जो थी दो कैपिटल थी। पहली कैपिटल जो थी वो कैलकाटा थी स्टार्टिंग में 1858 से 1911 तक। फिर न्यू दिल्ली इनकी कैपिटल बनी 1911 में। आपसे क्वेश्चन एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि इंडिया कैपिटल कब बनी थी, इंडिया की न्यू दिल्ली कैपिटल कब बनी थी, तो 1911 उसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। तो फिर 1947 तक जब तक ब्रिटिश राज चला था आपका दिल्ली कैपिटल थी। फाउंडर कौन रहेगा? तो क्वीन विक्टोरिया के द्वारा जो ये एम्पायर है इसको फाउंड किया गया था। और Last Ruler कौन थी? तो जॉर्ज सिक्स रहेंगी, जो कि Last Ruler थी आपकी ब्रिटिश राज की। इंडियन रुपी करेंसी हो जाएगी। What was the capital during the reign of Sikh empire? तो सिख साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी लाहौर। टाइम पीरियड रहेगा 1799 से 1849 तक। कैपिटल इनकी भी दो रहेंगी। पहले इनकी गुजरनवल जो थी ये कैपिटल थी, जो कि 1799 से लेके 1802 तक थी। उसके बाद लाहौर कैपिटल को शिफ्ट कर दिया गया 1802 से लेके 1849 तक। रंजीत सिंह जो थे ये फाउंडर थे सिख एम्पायर के, और दिलीप सिंह जो थे ये आपके Last Ruler हो जाएंगे। What was the capital during the reign of Shishunaga dynasty? तो शिशुनाग जो राजवंश था उसके शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी राजगीर राजधानी थी, कैपिटल थी। टाइम पीरियड था इनका 413 से लेके 345 तक। इनकी भी आपकी तीन कैपिटल रहेंगी। राजगीर तो थी इनकी, अगर तीन कैपिटल्स की बात करी जाए तो इनकी मेन जो प्राइमरी थी वो राजगीर थी, फिर इनकी सेकेंडरी वैशाली थी जिसको बाद में पाटलिपुत्र से बदल दिया गया था। तो राजगीर, वैशाली और पाटलिपुत्र तीनों कैपिटल रही आपकी शिशुनाग Dynasty की।
शिशुनाग के द्वारा फाउंड किया गया शिशुनाग Dynasty को, और महानंदिन के द्वारा Last Ruler थे जिन्होंने, जिनके द्वारा, जिनके टाइम पे एंड हुआ था Shishunaga dynasty. What was the capital during the reign of Kalachuri dynasty? तो कलचुरी या फिर कलाचुरी राजवंश के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर त्रिपुरी हो जाएगा। तो इनका जो टाइम पीरियड था वो 550 से लेकर 625 तक था। कैपिटल इनकी त्रिपुरी रहेगी और कृष्ण राज जो रहेंगे ये फाउंडर थे और बुद्ध राज क्या थे, Last Ruler हो जाएंगे कलाचुरी Dynasty के या कलचुरी Dynasty के। What was the capital during the reign of Harsha empire? जो हर्ष साम्राज्य था, हर्षवर्धन जो है जिनको जाना जाता है, तो शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो इनकी कैपिटल थी आपकी कान्याकुब्जा, कान्याकुब्जा रहेगी। टाइम पीरियड था इनका 606 से लेकर 646 बीसी तक। कान्याकुब्जा जो कि प्रेजेंट टाइम में कन्नौज रहेगी आपकी। और प्रभाकर वर्धन जो थे ये फाउंडर हैं हर्षा एम्पायर के और Last Ruler थे हर्षवर्धन, जो कि काफी फेमस रूलर रहेंगे आपके हर्ष एम्पायर के, हर्ष Dynasty के। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अब वीडियो को एंड करने से पहले यहाँ पे आपके लिए एक क्वेश्चन रहेगा, क्विज का क्वेश्चन रहेगा, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। तो आज का जो हमारा क्विज का क्वेश्चन है वो रहेगा what was the capital during the reign of Mauryan empire. तो मौर्यन साम्राज्य के शासनकाल के दौरान राजधानी क्या थी? तो गिवन ऑप्शंस में से आपका जो भी करेक्ट आंसर रहेगा वो आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। साथ ही साथ जो मौर्यन एम्पायर के फर्स्ट रूलर थे और जो Last Ruler थे वो भी आप जरूर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आपको वीडियो को जरूर लाइक करना है। अगर आपको इसी तरीके से किसी और टॉपिक की सेपरेट वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दें। एक हमारी Playlist है, नीचे आप देख सकते हैं ऑल STATIC GK topic के नाम से, जिसमें आपको 200 से ज़्यादा टॉपिक कवर कराए गए हैं। Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस Playlist में आपको सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे, आप उनको देख सकते हैं। अगर आपको ई बुक बाय करनी हो तो EBOOK'S- का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। धन्यवाद।